भारत का सविधान अनुछेद 369 आपात के दोरान भाग तीन द्वारा परदत अधिकारों के परवर्तन का निलंबन अनुछेद 369 एक जहां आपात की उद्ध घोशना परवर्तन में है वहां राष्ट पती आदेश द्वारा यहां गोशना कर सकेगा कि अनुछेद 20 और अनुछेद 21 को छोड़कर भाग तीन द्वारा परदत ऐसे अधिकारों को परवर्तित कराने के लिए जो उस आदेश में उलिखित किये जाएं किसी नियाले को समावेधन करने का अधिकार और उस परकार उलिखित अधिकारों को परवर्तित कराने के लिए किसी नियाले में लंबित सभी कारवाईयों कारवाईयां उस अवधी के लिए जिसके दोरान उद्गोशना परविर्त रहती है या उससे लगुतर ऐसी अवधी के लिए जो आदेश में निर्दिष्ट की जाए निलंबित रहेंगी एक का जब अनुछेद 20 और अनुछेद 21 के को छोड़कर भागतीन द्वारा परदत किनी अधिकारों को उल्लेखित करने वाला खंड एक के आधिन किया गया आदेश परवर्तन में है तब उस भाग में उ कुन अधिकारों को परदान करने वाली कोई बात इस भाग में यथा परिभासित राज्य की कोई ऐसी विधी बनाने की या कोई ऐसी कारिपालिका कारवाई करने की सक्ति को जिसे वह राज्ये उस भाग में अंतरविष्ड उपबंदों के आभाओं में बनाने या करने के लिए सक्षम होता निर्बंधित नहीं करेगी किन्तु इस परकार बनाई गई कोई विधी पुर्वोक्त आदेश के परवर्तन में न रहने पर अच्छमता की मात्रा तक उन बातों के सिवाए परंतु परभावहीन हो जाएगी जिने विधी के इस परकार परभावहीन होने के पहले किया गया है या करने का लोब किया गया है परंतु जहां आपात की उद्गोषना भारत के राज्येचेत्र के केवल किसी भाग में परवर्तन में है वहाँ यदि और जहां तक भारत या उसके राज्येचेत्र के किसी भाग की सुरक्षा भारत के राज्येचेत्र के उस भाग में या उसके संबंद में जिसमें आपात की उद्गोशना परवर्तन में है होने वाले क्रियकलाप के कारण संकट में है तो और वहां तक ऐसे राज्ये या संग राज्ये छेत्र में या उसके संबंध में जिसमें या जिसके किसी भाग में आपात की उद्गोशना परवर्तन में नहीं है इस अनुछेत के आधिन ऐसी कोई विधी बनाई जा सकेगी या ऐसी कोई कारेपालिका करवाई की जा सकेगी एक खा खंड एक का की कोई बात का किसी ऐसी विधी को लागू नहीं होगी जिसमें इस आसे काउलेक अंतरविष्ट नहीं है की ऐसी विधी उसके बनाए जाने के समय परवित अपात की उद्गोष्णा के संबंद में है या खा किसी ऐसी कारेपालिका कारवाई को लागू नहीं होगी जो ऐसे उलेक अंतरविष्ट करने वाली विधी के आधीन न करके अन्यथा की गई है दो पुर्वक्त रूप में किये गए आदेश का विस्तार भारत के संपूर्ण राजे छेत्र या उसके किसी भाग पर भी हो सकेगा पर हो सकेगा परंतु जहां आपात की उद्गोसरा भारत के राजे छेत्र के केवल किसी भाग में परवर्तन में है वहां किसी ऐसे आदेश का विस्तार भारत के राजे छेत्र के किसी अन्य भाग पर तभी होगा जब राजपती वहां या समधान हो जाने पर की भारत या उसके राजे छेत्र के किसी भाग की सुरक्षा भारत के राजे छेत्र के उस भाग में या उसके संबंध में जिसमें आपात की उद्गोसरा परवर्तन में है होने वाले क्रियकलाप के कारण संकट में है ऐसा विस्तार आवश्यक समझता है तीन खंग एक के आधिन किया गया परतेक आदेश किये जाने के पश्चात यथा सक्के सिग्र संसत के परतेक सदन के समक्ष रखा जाएगा अनुछेद 369 का इस भाग का पंजाग रज्ये को लागू होना सरिधान 63 संसोधन अधिनियम 1989 की धारा तीन द्वारा छे एक 1990 से निरसित वित्या पात के बारे में उपबंद अनुछेद 361 यदि राष्ट पती का इह समाधान हो जाता है कि ऐसी इस्तिती उद्पन हो गई है जिससे भारत या उसके रज्ये छेतर के किसी भाग का वित्ये स्थाईत या परतिये संकट में है तो इहां उद्घोसना द्वारा इस आ पात से की घोसना कर सकेगा. द्वारा उसका अनुमोदन नहीं कर दिया जाता है प्रंतु यदि ऐसी कोई उद्गोशना उस समय की जाती है जब लोगसभा का विगटन हो गया है या लोगसभा का विगटन उपखंडगा के में निर्देश्ट दो मास की अवधी के दोरान हो जाता है और यदि उद्गोश के संबंद में कोई संकल्प लोगसभा द्वारा उस अवधी की समाप्ती से पहले पारित नहीं किया गया है तो उद्गोशना उस तारीक से जिसको लोगसभा अपने पुनेरगठन के पश्चात पर्थम बार बैठती है तीस दिन की समाप्ती पर परवतन में नहीं रहेगी यदि उक्त तीस दिन की अवधी की समाप्ती से पहले उद्गोशना का अनुमोदन करने वाला संकल्प लोगसभा द्वारा भी पारित नहीं कर दिया जाता है तीन इस अवधी के दोरान जिसमें खंड एक में उल्ली खीत उद्गोशना परविर्थ रहती है संग की कारेपाली का सक्ती का विस्तार किसी राज्य को वित्य और चित्य संबंधी ऐसे सिद्धानतों का पालन कराने के लिए निदेश देने तक जो निदेशों में विर्णिर्देश्ट किये जाएं और ऐसे अन्य निदेश देने तक होगा जिने राष्टपती उस परियोजन के लिए देना आवश्यक और परियाप्त समझे चार इस सविधान में किसी बात के होते हुए भी का ऐसे किसी निदेश के अंतरगत एक किसी राज्य के कारिकलाप के संबंध में सेवा करने वाले सभी या किसी वर्ग के व्यक्तियों के वेत्नों और भत्तों में कमी की अपेक्षा करने वाला उपबंध दो धन विदेहयत या अन्य ऐसे विध्योकों को जिनको अनुछेद 207 के उपबंद लागू होते हैं राज्ये के विधान मंडल दौरा पारित किये जाने के पच्चात राष्टपती के विचार के लिए आरक्षित रखने के लिए उपबंद हो सकेंगे राष्टपती इस अवधी के दोरान जिसमें इस अनुछेद के आधीन की गई उद्गोष्णा परविर्त रहती हैं संग के कारिकलाप के संबंद में सेवा करने वाले सभी या किसी वर्क के व्यक्तियों के जिसके अध्रगत उस्तम नयाले और उचने अलों के नेधीस हैं वेतनों और भक्तों में कमी करने के लिए निदेश्ट देने के लिए सक्षम होगा झाल झाल